तो भाइया, compartment में पास करा दो देखो यार, सबसे बड़ी गलती जो तुम्हारी है वो यही है कि तुम compartment में पास होने का सोचते हो compartment तुम्हारी लिए एक जीवन दान है और एक दूसरा मोका है कि जिसमें तुम perform करके अपने score को बहुत ही ज्यादा बढ़ा सकते हो और जो तुम्हारा percentage पहले बन रहा था उस percentage को तुम ज्यादा बना सकते हो चलो तुम्हारा सामने की example रखते हैं माल लो एक ऐसा बच्चा है जिसके 24 marks आये हैं सारे subjects में तो उसके percentage कितने बने around around माल लो उसके practical मिला मुला के 59 to 60% बनते हैं ठीक है जिस बच्चा just pass हो गया है लेकिन वो pass सम्मे हो गया है अब उसके पास एक option है कि वो improvement exam दे सकता है और अपने marks को बढ़ा सकता है on the other hand तुम्हारा भी percentage उसी के बढ़ाबर बना है 59% बट एक subject में तुम्हारा compare आया है यानि कि उस एक subject में अगर तुम score करते हो समझ ले हो अगर तुम high score करते हो तो तुम ultimately अपना 10% भी बढ़ा सकते हो अराम से अगर तुम उसमें 50 score करते हो तो मैं तुम्हें बता दू कि compartment तुम्हारे लिए उनकी date sheet आईगी और जितने भी 12 वाले बच्चे हैं उन सभी का compartment exam एक दिन में ही सारा हो जाएगा तो जो आपका compartment exam है बेसिकली जो आपका first chance है class 12 का दिया हुआ है 15 जुलाई को होगा 2024 एक दिन में सारा exam और class 10 का भी 15 जुलाई से start होगा लेकिन उनका सारा exam मतलब date sheet उनकी आईगी प्रॉपर तो जो भी हमारे class 12 वाले बच्चे हैं ये सुन ले प्रॉपर कि आपके पास 15 जुलाई है आज की date से अगर देखा जाए तो लगबग मालो 40 दिन बचे हैं तो भाई या compartment exam तो clear करेंगे वो बताऊंगा कैसे करेंगे लेकिन उससे पहले एक छोटा सा चीज बता दू कि मैंने एक छोटा सा चीज स्टार्ट किया आप लोगों के लिए जिसमें की आपकी actual skill जो की होती है soft skill तो तुमारी soft skill को बढ़ाने के लिए मैंने एक छोटी सी चीज शुरू की है with a professor of I am Sambalpur and pass out of I am Ahmedabad Mr. Salil Agarwal और ये जो है ये एक channel है जिसमें कि मैंनों soft skill सिखाते हैं आप उसको जाके एक बार जरूर चेक आउट करना उसकी वीडियो का link मैं description में दे दूँगा और from कैफेपीडिया जरूर कमेंट करना ठीक है बाईया का नाम होना चाहिए तो आप एक्जाम कैसे पड़े बाईया 40 दिन में देखो एक सबसे बड़ी चीज बताता हूँ क्योंकि हमारा perspective है score करना तो अभी एक चीज याद रखना कि boards और compartment exam के question में फर्क क्या होता है ये मैं तुम्हें बता देता हूँ boards के question से tough आते हैं compartment के question ये सबसे बड़ा भड़म है ऐसा कुछ नहीं होता same level same pattern अब तुम्हारे पास सबसे बड़ा अच्छा चीज क्या है तुवेल्थ के बच्चे का जब board का exam हुआ question paper आया तो उस बच्चे को तो नहीं पता था कि question क्या आने वाला है मतब केस तरह क्या आएंगे theoretical जादा होगा numerical जादा होगा लेकिन अब तुम्हें पता है तुम्हारे जिस भी subject में compare लगा है उस subject का जितना भी set आया है इस बार cbse boards में सारा set एकटा करो ठीक है और उन सारे sets को एक बार आपको solve करना है जब आप पढ़ाई कर लोगे ये चीज़ याद रखना वो sets आपको solve करने ही है probability है 30% question लड़ भी सकते है ठीक है तो सारे sets आपको solve करने है आपको pattern का अंदाज मिल गया जो जो question नहीं बन रहे है वो क्यों नहीं बन रहे है वो पता करो क्या वो theoretical question है अगर theoretical है तो पता करो किसमें कौन सी theory है जो मैंने miss करी है और उसको दुबारा पढ़ो ठीक है अगर वो numerical question है तो numerical क्यों नहीं बन रहा है कहां पर मैंने lag किया है कौन सा question में कहां पर मुझे दिक्कत आड़ी है उसको पता करो और उसको समझो ठीक है तो ये तुम्हारा help जो है ये पूरी तरीके से boards का paper 100% कर देगा ठीक है अब boards का paper ही तुम्हारा ये help कर देगा तो उसके पहले का process क्या होगा ये बता देता हूँ पढ़ने के लिए आपको simple ये करना है कि आप YouTube से पढ़ोगे लेकिन एक subject का exam देना है किसी किसी लोगों का शायद 2 subject का कमपाट होगा I'm not sure तो जिनका भी एक subject का कमपाट है ये चीज़ तो बिल्कुल एकदम दिमाग में डाल लो कि अब तुम्हारे पास 40 दिन है और 40 दिन म आप question focus कर लो that's all you need दो दिन में थोड़ी focus अगर करोगे न और एक दिन का अगर 8 गंटा भी पढ़ोगे दो की पढ़ना पड़ेगा भाईया कमपाट लगा तुम्हारा ठीक है तो घर वाले बजाएंगे जूते तो जो 8 गंटे पढ़ोगे इस 8 गंटे में तुम इतनी question बनाना है और जो boards में question आये हैं इस साल के वो बनाना है ये दो चीज़ आपको last दिन यानि कि तीसरे दिन बनाना और पहले दो दिन में आपको थोड़ी पढ़ते पढ़ते in text और example के question बनाने है जिनका लगा है भाईया numerical subject में यानि कि math में accountancy में भाईया 45 दिन है जतने question solve क कर सकते हो ncrt से कर लेना और जतने previous year question और जतने ये जो boards में आये हैं बना सकते हो बना लेना 45 दिन में तुम जतना practice कर सकते हो अपना सर पैर हाथ सब लगा दो और तुम्हें इतनी लेवल के practice करनी होगी कि at least 50 अब तो score करना है देखो यार मेरा सिंपल है मेरा उतना target नहीं है 70 out of 70 लेकिन मेरा target है 10% और 10% होता है 50 marks और वो 50 marks तो तुम्हें secure करनी होंगे इस 45 दिन में हर दिन के भाईया एक marks बनाने बोल रहा सारी मेहनत तो 8 गंटे की परहाई में अगर आप 10 marks बना ले रहे हो तो it's all good और उतना ज्यादा मेहनत करनी की जरूत नहीं है बस 3-3 गंटे करके 3 slot लगा लेना 3 गंटे सुबह में पढ़ लेना दोपहर में पढ़ लेना और शाम या रात में पढ़ लेना बागी time chill मारो कौ से रेलेटेड क्योंकि तुम लोग को अभी समझ नहीं आ रहा हो कि क्या करें तो वहां जाकर चेक आउट कर सकते हो तब तक के लिए अपना ख्याल रखना बबाई टेकर इंपीस जय हिंद बंदे मातरम और ऐसी कोई भी वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्षन में बत